भारत और न्यूजिलेंड के बीच तीन मैचों के T20 सीरीज बहुत रोमांचक मोड पर पहुंच गई है और सीरीज का फैसला साथ नवंबर को तीरोवननतु पुरम के नए नवेली स्टेडियम में खेले जाने मुकाबले से होगा लेकिन फैनल मैच से पहले दर्शकों के लिए बेहत बुरी खबर है दरसल तीरोवननतु पुरम में पिछले तीन दिनों से लगातार बारिश हो रही है और अविवार को भी यहां तेज बारिश हो भी थी मौसम विभाग ने अगले तीन दिन और बारिश के संभावना जताई है इसके कारण फैनल मैच पर खत्रा मंडराने लगा है लगातार हो रही बारिश के कारण ग्रीन फिल्ड की बिचकोट ढखका रखा गया है बारिश के खत्रे पर केरल क्रिकेट एसोशेशन के अधिकारी ने वदा कि आम तोर पर इस महीने यहां बारिश नहीं होती है लेकिन हाँ पिछले तीन दिनों से लगातार बारिश हो रही है इसके लाबा अगले तीन दिन भी बारिश के संभावना जताई गई है अगर ऐसा होता है तो इससे मैच पर असर पड़ सकता है हलांकि हम किसी भी हालात से निपटने के लिए तयार है ग्रीन फील्ड में मैदान सुखाने के अच्छे उपकरण है और 20 मिनट के अंदर बारिश रुक गई तो मैदान को फिर से तयार किया जा सकता है मुकाबले के लिए दर्शकों में गजब का उतसा देखा जा रहा है और मैच की सारे टिकट पहले ही बिख चुकी है तो उमीद की जाने चाहिए कि बारिश रुके और अच्छा मैच हो ताकि फाइनल मुकाबला रोमान चक और बेहतरीन हो फ्लेमी डिपूट